Hello students, Assalamualaikum. Yesterday we did write in words question number 6 and we did the part A. I gave you homework B, C and D. But today I would like to explain again. आपने class 3 में 2 में पड़ा है, this is unit, this is 10, this is 100. तो जब भी हम कोई भी number हमारे आपास आएगा, हम उसको left से देखेंगे. हम 3, 3 इसको हिस्सों में डिवाइट करेंगे. तो अगर आपके पास कोई भी number आए, आप उसको left से 3, 3, 3 करके separate कर दीजे. लेकिन अगर आप ये देखें कि इस तरफ 2 आ रहा है, तो it is okay. अब मैं आपको पढ़ना बताऊंगी कि इसको कैसे पढ़ेंगे. ये तो आपको मालूम है, unit 10, 100, this is 100. ये क्या है? ये 1000 का है, तो 389, 1000. अगर this is new. ये six digits के numbers तो आप पहले ही जानते हैं. new क्या है? million. इस is million. million का भी वो ही तरीक एका है, जो thousands और 100 का है. इसमें सिर्फ हम लोग million लिखेंगे. for example, ये कितने हैं? 27 million. अगर इसमें 3 हो जाएंगे, जैसे for example, अगर मैं कहूं, okay, 2, 1, 3, तो ये क्या हो जाएगा? 213 million. और अगर इसमें 1 हो जाएगा, जैसे for example, सिर्फ 7 हम कर लें, तो क्या हो जाएगा? ये 7 million, क्योंके ये 7th digit है, ये 6 digits है. Let's do this. ये क्या हो जाएगा आप? क्योंके million में आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा? 27 million. अब ये thousands है, हम क्या लिखेंगे? 389 thousand and अभी ये इसको करेंगे. 100. That's it.